Morning with Farah.
Welcome back ATV morning MorningWithFarah में खुश आमदीद। आज हमारे अपने सिंगर यहाँ पर मौजूद हैं JunaidAsghar, जिनको आपने सुना है, बहुत पसंद किया गया है, पूरी दुनिया में इनको पहचाना जाता है इनके बेसिकली एक गाने की वजह से, लेकिन अभी बहुत सारा और काम कर रहे हैं। अच्छा, ये भी एक मुश्किल आ जाती है जब आपका एक गाना इतना बड़ा हो जाए और बाकी जो काम है फिर उसके साथ लोग कंपेयर कर रहे हों कि
डेफिनेटली लोगों की जब लोगों तक एक काम पहुंच जाता है, एक म्यूज़िक पहुंच जाता है, तो लोग ज़्यादा एक्सपेक्ट करना शुरू कर देते हैं।
हम्म
ये भी एक नेचुरल बात है कि दुनिया का कोई भी आर्टिस्ट, उसका कोई भी काम, हर काम हिट नहीं होता।
हम्म
It's like a graph, कोई बहुत सुपर हिट हो जाता है, कोई नॉर्मल रहता है, कोई एवरेज रहता है। सो, ये ये सच है कि लोगों की भी जो एक्सपेक्टेशंस हैं वो ऊपर जाती हैं, लेकिन एक आर्टिस्ट की हमेशा यही कोशिश होती है कि वो एक अच्छा काम करके ऑडियंस को दे।
हम्म हम्म।
जब भी वो कोई कोई म्यूज़िक बनाता है, कोई गाना बनाता है, अगर मैं अपनी बात करूँ तो हमेशा मेरी यही कोशिश होती है कि मेरा नेक्स्ट काम जो है वो मेरे पिछले काम से ज़्यादा बेहतर हो।
अच्छा, कवर्स इतना लंबा अरसा गाए क्यों?
देखें, जब एक मेरे जैसा आर्टिस्ट होता है जिसको कोई सपोर्ट नहीं होती, जिसको कोई फाइनेंशियल सपोर्ट नहीं होती, सो उसे एक लीवरेज लेनी पड़ती है।
हम्म
कवर्स गाने का मकसद सिर्फ ये होता है कि यार एक इस फलाने आर्टिस्ट ने गाना गाया था और ये बड़ा सुपर हिट था, तो उससे एक स्ट्रगलिंग आर्टिस्ट को लीवरेज ये मिल जाती है कि वो अगर अच्छा गाता है तो वो लोगों की नज़रों में आ जाता है, क्योंकि क्योंकि वो गाना ऑलरेडी हिट हुआ होता है, तो लोग दोबारा उसको जब नए वर्जन में सुनते हैं तो लोग कहते हैं हाँ यार ये इसने अच्छा गाया।
हम्म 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 हम्म
और इसके अलावा कवर का कोई मकसद नहीं होता। कवर का मकसद ये होता है कि अपने आप को प्रेजेंट करना कि जब आपके पास रिसोर्सेज जो हैं वो बहुत लिमिटेड से हैं, और इसके अलावा कवर का कोई मकसद नहीं होता।
हम्म
अपने ऑडियंस के लिए, अपने फैंस के लिए, यार वो गाना फलाने सिंगर ने गाया था, ये आप अपनी आवाज़ में गा के दिखाएं ना ज़रा, तो रिक्वेस्ट आती हैं।
लेकिन अब कवर्स आपके जो लोग ज़्यादा पसंद करते हैं और आपके ओरिजिनल्स जो हैं अब आके करने शुरू किए या उसको काफ़ी टाइम हो गया है?
आ, नहीं, जब मेरे रश्क कमर हिट हुआ था उससे पहले भी मैंने कुछ कुछ किए थे। पहले वो जो तादाद थी ना कवर्स की ज़्यादा थी और ओरिजिनल्स की कम थी। मेरे रश्क कमर के बाद फिर मुझे एक योर इंग्लैंड की एक म्यूज़िक लेबल कंपनी है, उन्होंने अप्रोच किया, तो उनके साथ मैंने फिर ओरिजिनल काम करना शुरू किया, ओरिजिनल पे। और अब ऐसा है कि मैं ओरिजिनल ज़्यादा करता हूँ, कवर्स करता हूँ मैं अब, लेकिन अब वो पहले अगर दस करता था तो अब चार करता हूँ, इस तरह करता हूँ।
और फेवरेट कौन है कि जो आपको बहुत ही, आपके कोई फेवरेट सिंगर जिनको आप गाना बहुत पसंद करते हैं?
नुसरत साहब का जो है वो काम बहुत यूनिक है।
हाँ।
सो उनकी किसी भी कवाली को जब आप उसमें एक फ्लेवर डालते हैं अपना, सो वो एक बड़ी प्यारी चीज़ निकल के आती है।
हम्म
उनका एक जो कवाली थी ये जो हल्का हल्का सुरूर है, ये भी मैं आपको बता दूं कि वो भी आप ही के शो में गाया था और वो भी बहुत ज़्यादा हिट हुआ था।
हम्म। हम्म।
मेरे रश्क कमर जितना तो नहीं, लेकिन उसके भी मिलियंस में व्यूज़ गए थे।
हम्म।
वो मैंने किया। नुसरत साहब से मैं काफ़ी इंस्पायर हूँ, वो उनके उनके काम से, उनकी मेलोडीज़ से, वो तो एक डिफरेंट ही दुनिया थी, वहाँ तक तो हम जा भी नहीं सकते।
हम्म। हाँ, वो तो एक मिरेकल के एक बंदे का इतना सारा काम, सारा ही का सारा काम मास्टरपीस हो और मतलब उसको आज तक डिस्कवर करें दुनिया भी।
इतना सारा काम, सारे का सारा काम, बिल्कुल
मेरा ख्याल है कभी कुछ दिन ही हुए हैं कि उनका वो एक एक रिलीज़ हुई है तीन कवालियाँ।
बिल्कुल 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 ऐसा ही है।
हाँ,
सताईस साल बाद उनकी एक एल्बम हादसाती तौर पर उनको मिली है, तो उन्होंने वो पता नहीं लंदन के किसी, यूके के किसी शहर में, प्रॉब्ली बर्मिंघम और समवेयर, वहाँ पे उनकी अनरिलीज्ड कवाली की एक एल्बम मिली,
हाँ, हाँ जी, वो तीन उन्होंने रिलीज़ की हैं उसमें से अभी पूरी दुनिया में।
उन्होंने की हैं वो, मैं से दस बारह कवाली हैं उनकी।
हाँ जी, तो अब ये लेकिन ये अमाउंट ऑफ वर्क कि उन्होंने कितना काम किया और हर एक वो एक नई कॉम्पोजिशन, एक नई चीज़ बनाते जा रहे थे, बनाते जा रहे थे। तो ये हमारे आर्टिस्टों के लिए इंस्पिरेशन क्यों नहीं है कि यार ज़्यादा काम करें और डिफरेंट काम करें?
बिल्कुल ऐसा है। आपकी इसी बात को मैं आगे बढ़ाता हूँ कि जो एक डेडिकेटेड आर्टिस्ट होता है ना, उसका जितना काम पब्लिक के सामने आया उससे कहीं ज़्यादा उसकी लाइब्रेरी में पड़ा होता है।
हम्म।
अब मेरे साथ भी ऐसा ही है।
हम्म।
अभी मेरे इस वक्त तीस से चालीस गाने होंगे जो रिलीज़ नहीं हुए, जो भी पीछे पड़े हैं।
अच्छा। हम्म।
मैं रोज़ बैठा हुआ बैठा होता हूँ स्टूडियो, कुछ ना कुछ मैंने अपने स्ट्रेस को रिलीज़ करने के लिए, या मेरे दिमाग में कोई ट्यून आई है, मैं बैठ गया हूँ अपना आई मैक ऑन करके तो मैं काम कर रहा हूँ।
हम्म। हम्म।
सो ये इस तरह होता है। हर आर्टिस्ट जो है ना वो पीछे उसने उसका इतना बहुत काम होता है कि वो अभी रिलीज़ ही नहीं हुआ होता।
हम्म।
सो ये एक डेडिकेटेड आर्टिस्ट की निशानी होती है कि वो काम कर उसको, अब मैं हूँ, मुझे अपने काम से प्यार है, शायद मुझे पैसे से या किसी और चीज़ से इतना लगाव नहीं होगा, मुझे अपने आर्ट से बहुत प्यार है, तो ये डेफिनेटली होता है।
हम्म। अभी आपने बीच में एक बात की क्योंकि स्ट्रेस होता है तो वो तो अक्सर लोगों के जहन में आता है यार जब आप मशहूर भी हो गए, पैसा भी आ गया, फिर भी कोई स्ट्रेस रह जाता है, फिर किस चीज़ का स्ट्रेस होता है?
आ, पैसा, फेम वो डेफिनेटली आता है लाइफ में और उसको अच्छे तरीके से हैंडल भी करना चाहिए, लेकिन पर्सनल लाइफ में भी कुछ फेजेस ऐसे आ जाते हैं जो आपके थॉट थॉट प्रोसेस को बहुत ज़्यादा अफेक्ट करते हैं।
हम्म। हम्म।
जब आपका थॉट प्रोसेस अफेक्ट होता है तो आप डिप्रेशन में जाते हो कि यार मैं मुझे समझ नहीं आ रही मैं क्या करूं क्या ना करूं।
हम्म। हम्म। हम्म।
सो लाइक I said शुरू में कि बहुत कुछ हुआ पिछले दस सालों में। I lost both of my parents, और उसके अलावा पर्सनल लाइफ भी कुछ इतनी अच्छी नहीं रही। सो ऑब्वियसली एक स्ट्रेस लेवल तो आता ही है लाइफ में।
कोई बात नहीं है।
हाँ जी,
इसमें एक कॉमन फैक्टर सारे कामयाब लोगों में ये भी है, ज़्यादातर की पर्सनल लाइफ को बहुत अच्छी नहीं होती।
हाँ जी, ऐसे ही है।
सो, आप किसी बड़े से बड़े साइंसदान और बड़े से बड़े उसको ये नहीं है कि ऐसे होना ही चाहिए, there is no pride in it, लेकिन अनफॉर्चुनेटली समहाउ ये भी कोई चलता है साथ, तो ये
हाँ exactly, नहीं बिल्कुल ऐसा ही है। तो आप उसको अ, अगर मुझे अल्लाह ने एक तोहफ़ा दिया है in the form of music, तो वो मैं जब भी करता हूँ उस कमरे में बैठ के तो मैं काफ़ी रिलीफ फील करता था।
हम्म
तो उसी असना में फिर नई कंपोजिशंस बनती हैं, नया म्यूज़िक बनता है, सो एक थॉट प्रोसेस चल पड़ता है।
हम्म चलो हम आपकी उन नई कॉम्पोजिशंस में से कोई एक कभी सुनना चाहेंगे।
जी, एक अ, मैंने पंजाबी गाना रिलीज़ किया, बहुत अच्छा, बड़ी प्यारी टोन है उसकी, मन विच तू वसदा, पंजाबी गाना है जी।
मन विच तू वसदा, ठीक है,
आप सुनेंगे, ऑडियंस सुनेंगे, डेफिनेटली लाइक करेंगे।
ए बिल्कुल डेफिनेटली चलें।
ਮੇਰੀ ਰੂਹ ਤੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਤੂੰ ਵਸਦਾ, ਤੈਨੂੰ ਯਾਰ ਬੁਲਾਣਾ ਔਖਾ ਏ। ਜੇ ਰੱਬ ਦੇਵੇ ਮੈਨੂੰ ਤੌਫੀਕਾਂ, ਜਿੰਦ ਵੇਚ ਕੇ ਯਾਰ ਖਰੀਦਾਂ ਮੈਂ। ਵੋ ਮੇਰੀ ਰੂਹ ਤੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਤੂੰ ਵਸਦਾ, ਤੈਨੂੰ ਯਾਰ ਬੁਲਾਣਾ ਔਖਾ ਏ। ਜੇ ਰੱਬ ਦੇਵੇ ਮੈਨੂੰ ਤੌਫੀਕਾਂ, ਜਿੰਦ ਵੇਚ ਕੇ ਯਾਰ ਖਰੀਦਾਂ ਮੈਂ। ਵੇਚ ਕੇ ਯਾਰ ਖਰੀਦਾਂ ਮੈਂ, ਵੇਚ ਕੇ ਯਾਰ ਖਰੀਦਾਂ ਮੈਂ। ਸਾਡਾ ਹੱਸ ਕੇ ਤੱਕਣਾ ਆਦਤ ਹੈ, ਕਿਰਦਾਰ ਗਲਤ ਨਾ ਸਮਝੀ ਤੂੰ। ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਹਕੀਕੀ ਸੰਗਤ ਏ, ਸਾਨੂੰ ਵਕਤ ਗੁਜ਼ਾਰ ਨਾ ਸਮਝੀ ਤੂੰ। ਹੋ ਸਾਡਾ ਹੱਸ ਕੇ ਤੱਕਣਾ ਆਦਤ ਏ, ਕਿਰਦਾਰ ਗਲਤ ਨਾ ਸਮਝੀ ਤੂੰ। ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਹਕੀਕੀ ਸੰਗਤ ਏ, ਸਾਨੂੰ ਵਕਤ ਗੁਜ਼ਾਰ ਨਾ ਸਮਝੀ ਤੂੰ। ਮੈਂ ਕਮਲਾ ਵਾਂ ਉਸ ਢੋਲੇ ਦਾ, ਮੈਂ ਕਮਲਾ ਵਾਂ ਉਸ ਢੋਲੇ ਦਾ, ਜਿਸ ਸੌ ਖਾਧੀ ਏ ਰੋਲਣ ਦੀ। ਓ ਮੇਰੀ ਰੂਹ ਤੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਤੂੰ ਵਸਦਾ, ਤੈਨੂੰ ਯਾਰ ਬੁਲਾਣਾ ਔਖਾ ਏ। ਜੇ ਰੱਬ ਦੇਵੇ ਮੈਨੂੰ ਤੌਫੀਕਾਂ, ਜਿੰਦ ਵੇਚ ਕੇ ਯਾਰ ਖਰੀਦਾਂ ਮੈਂ। ਵੇਚ ਕੇ ਯਾਰ ਖਰੀਦਾਂ ਮੈਂ, ਵੇਚ ਕੇ ਯਾਰ ਖਰੀਦਾਂ ਮੈਂ।
वाह जी वाह, ये किसने लिखा है ये गाना?
ये मैंने खुद लिखा है। हाँ जी।
अच्छा, तो ये काम कब से शुरू हुआ कि लिरिक्स भी खुद लिख रहे हैं?
मैं लिरिसिस्ट, कंपोज़र और वोकलिस्ट हूँ, थ्री इन वन।
वो तो हूँ, लेकिन ये भी तो बीच-बीच में सारा कुछ हुआ ना। कंपोज़र का तो आपने बताया कि आपने उसको सीखा, लिरिक्स लिखना एक और तरह का काम है, ये सीखने से भी नहीं आता, सिखाने से भी नहीं आता।
जी।
सो ये तो कोई दिल पे चोट वोट कोई इस तरह के मामलात के बाद शुरू होता है बंदा, तो ये <laughs> नहीं, लेकिन कब से लिखना शुरू किया?
हाँ जी, डेफिनेटली। <laughs> जब 2014 में जब आपके पास आता था मैं, तब से मैंने इसको जी लिखना शुरू कर दिया था।
लिखना शुरू कर दिया था?
जो आज तक मैंने जितने भी अपने गाने किए हैं, चाहे वो कम व्यूज़ पे गए हैं, कम फ्लॉप हुए हैं या चले हैं, वो सब मेरी शायरी थी।
हम्म,
हाँ जी, इसकी भी मेरी थी, पंजाबी।
इसकी भी अपनी शायरी थी।
हाँ जी, बेसिकली आप एक वो कहते हैं ना, कैनवस पे एक पेंटिंग बनाते हैं।
अच्छा।
बेसिकली आपके दिमाग में एक थॉट होती है कि यार आपने किसी गम पे शायरी करनी है, खुशी पे करनी है, आप कोई आपसे नाराज़ है तो आपने उसको मनाने, मतलब आप एक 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 आइडिया सोचते हो और उस पर अगर आपके पास वो एबिलिटी है तो फिर आप उसको एक गाने की शक्ल में उसको, वो कहते हैं ना, वो निखारते हैं।
हम्म,
So that's how it works.
तो जब मैंने पूछा कि कोई दिल पे चोट लगती है तो फिर बंदा लिखता है तो, तो हाँ जी।
बेशक <laughs> बेशक ऐसा ही है जी।
अच्छा, ऐसा ही है। ये, यानी ये एक आर्ट फॉर्म से ज़्यादा इसका आपकी इंटरनल फीलिंग से भी बहुत ताल्लुक होता है।
इंटरनल फीलिंग से बहुत ज़्यादा ताल्लुक़ है।
ठीक है,
जब आप किसी चीज़ से गुज़रे ना हो तो आप उसकी इंटेंसिटी को फील ही नहीं कर सकते।
सही।
सो एज लॉन्ग एज
सेंसिटिविटी का लेवल क्या है? एक से दस तक का अगर कोई एक पैमाना हो तो उसमें कहाँ पे आप समझते हैं किस दर्जे के सेंसिटिव हैं आप?
काफ़ी ज़्यादा सेंसिटिव हूँ, eight out of ten.
Eight out of ten. तो इतनी हसासियत के साथ जीना कैसे मुमकिन आपने किया है? जैसे आपने खुद भी मेंशन किया था कि लोगों का रवैया, उनकी तनकीद, उनका अंदाज़, सारी चीज़ें बंदे को दुख दे रही होती हैं।
Early early years of life, जब पहले वक्त गुजरा है जो मेरी ज़िंदगी में, तो तब मैं सेंसिटिव इस तरह था कि मुझे लोगों से एक्सपेक्टेशंस बहुत ज़्यादा थी कि यार ये मेरे लिए ऐसे करेगा, ये मेरे लिए ऐसे करेगा। बट जैसे जैसे ज़िंदगी गुजरती गई, मुझे ये महसूस होना शुरू हुआ कि नहीं यार ऐसा नहीं होता है, आपको अकेले ही चलना पड़ता है और थोड़ा सेंसिटिविटी लेवल जो है वो थोड़ा कम करो अपना।
हम्म हम्म
I said to myself. तो बेशक मैं सेंसिटिव बहुत ज़्यादा था, आज भी हूँ, लेकिन वो कहते हैं ना कि आर्ट आ जाता है बंदे को अपने आप को कंट्रोल करने का। विद एज जैसे जैसे आप ग्रो करते हो, एज you grow older, तो आप में वो एक चीज़ आ जाती है, ठहराव एक आ जाता है, लाना पड़ता है, अदरवाइज़ चीज़ें नहीं चलती।
हम्म हम्म हम्म।
सो
अच्छा, किससे आप अपने आप को कंपेयर करते हो? अपने हम असर जो लोग हैं, बहुत सारे लोग थे जो आपसे पहले बहुत गा रहे थे, लेकिन जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे पॉपुलैरिटी में अब वो नहीं है उस तरह, उतने उनके गाने कोई भी उत, उतना नहीं हिट हुआ जितना आपका हुआ। तो कैसे देखते हो आप अपने आप को वर्सेस और लोग?
उस चीज़ में मैं अपने आप को ऐसे देखता हूँ कि I feel कि मैं किसी के साथ कंपटीशन में नहीं हूँ और ना ही मुझे होना चाहिए। मैं अपना एक अपना जो आर्ट जो मुझे अल्लाह ने दिया है, मैं उसको बड़ी ईमानदारी से आगे लोगों तक पहुँचाता हूँ। I feel कि मैंने कभी ऐसा नहीं किया मुझे फ़लाने बंदे से आगे निकलना है, मुझे ऐसे करना है। हाँ, मेरे कुछ ख्वाब हैं, उन पे मैं वर्कआउट करता हूँ, बट अगर आप इंडिविजुअल की बात करें कि मैं मैं अपने आप को किसी के साथ कंपेयर नहीं करता और I still my I still feel myself as a student कि यार मैं अभी भी म्यूज़िक सीख रहा हूँ, क्योंकि जिस तरह दुनिया में इनोवेशंस आ रही हैं, आप बिलीव करें एवरी मंथ कोई ना कोई म्यूज़िक की फील्ड में कोई नई चीज़ आई होती है, कोई नया सॉफ्टवेयर आया होता है, फिर आपको उसे लर्न करना पड़ता है।
हम्म। हम्म।
बहुत ज़्यादा जो है ना वो वो, वो आ रही है, तेज़ी आ रही है टेक्नोलॉजी में।
सही।
तो मुझे ऐसा महसूस होता है, बल्कि है भी ऐसा कि मैं एक तालिब इल्म हूँ म्यूज़िक का, जो शायद अपनी लाइफ में तो म्यूज़िक पूरा कभी भी नहीं सीख सकेगा।
अच्छा, अब ये जो आपने बात की कि इनोवेशन, कि नई नई चीज़ें टेक्नोलॉजी में आ रही हैं, यहाँ पे तो लोग सिखाने वाले नहीं होंगे, तो फिर आप कैसे ख़ुद को इक्विप करते हैं उस लेटेस्ट जो भी आई है होती है?
जी, ये बड़ी बदकिस्मती है कि यहाँ पे आर्ट को प्रमोट करने वाला कोई भी ना कोई इदारा है, ना कोई हुकूमती सतह पे, इवन ऑन प्राइवेट लेवल जो आपकी यूनिवर्सिटीज़ हैं, कॉलेजेस हैं, वहाँ पे आर्ट का आर्ट तो एक उनके लिए कोई चीज़ ही नहीं है, जो कि बड़े दुख की बात है।
हम्म।
तो एक इंटरनेट एक ऐसी नेमत है जो हम जैसे स्ट्रगलिंग आर्टिस्ट के लिए, जिन्होंने एक प्लेटफॉर्म बनाया।
हम्म।
अगर फॉर एग्जांपल अगर यूट्यूब ना होता तो मैं पता नहीं कहाँ होता।
हम्म।
अगर वही कैसेट्स का ज़माना होता तो शायद मैं वहाँ तक पहुँच ही ना पाता। न जाने कितने कितने हीरे लोग, टैलेंटेड लोग नहीं नहीं वहाँ तक पहुँच सके।
हम्म। हम्म।
सो इंटरनेट जो है वो एक नॉलेज का बहुत बड़ा ज़रिया है।
हम्म।
अगर आप इससे घर बैठे कुछ सीख सक सीखना चाहते हैं तो डेफिनेटली आप सीख सकते हैं।
हम्म।
तो वहीं से मैं
आपने जो सीखा है, जो सब कुछ हासिल किया है, वो इंटरनेट पे ही या बाकायदा उस्तादी, कोई उस्तादी शागिर्दी नहीं, कोई किस?
गूगल से और यूट्यूब से। नहीं नहीं, म्यूज़िक प्रोडक्शन का कौन उस्ताद था यहाँ पे? कोई भी नहीं था। सियालकोट में तो कॉन्सेप्ट ही नहीं है। आपने जैसे कि बताया कि मेरा ताल्लुक सियालकोट से है, वो एक इंडस्ट्रियल सिटी है, वहाँ पे आर्ट का कोई चक्कर ही नहीं।
हाँ जी। हम्म। वहाँ हॉकी, फुटबॉल, बैट्स, गेयर्स, हाँ स्पोर्ट्स गेयर्स।
तो वहाँ पे स्पोर्ट्स और सर्जिकल फैक्ट्रीज़ हैं और हाँ जी, आर्ट का वहाँ पे कोई कॉन्सेप्ट नहीं है। तो वहाँ पे फिर मैंने गूगल पे और यूट्यूब पे ट्यूटोरियल्स मिलते हैं आपको। आप दुनिया की कोई चीज़ सीखना चाहें, आप डिज़ाइनिंग सीखना चाहें, आप आपके पास आपकी अपनी लैंग्वेज में ट्यूटोरियल्स पड़े हैं, आप सीख सकते हैं।
हम्म।
जब मैंने भी ऐसे ही किया, जब मैंने डिसाइड किया कि यार ये म्यूज़िक प्रोडक्शन होती कैसे है, आप सब कुछ आपको पता है कंप्यूटर पे है, तो वो मैं एक वक्त ऐसा आया था आपके शोज़ को ज्वाइन करने से पहले कि मैं जुनूनियों की तरह बारह बारह घंटे, एक मैंने लैपटॉप लिया था सस्ता सा एक, तो उस पर मैंने सॉफ्टवेयर किया, तो मैं जुनूनियों की तरह बैठा रहता था, आठ घंटे दस घंटे म्यूज़िक बना रहा हूँ, एक्सपेरिमेंट्स कर रहा हूँ, बीट्स बना रहा हूँ, दस घंटे हो गए हैं जी, बस खाना खाया फिर आके बैठे, मतलब इस हद तक मैं उस दौर में इंडल्ज हुआ था कि मुझे सिर्फ सिवाय म्यूज़िक के मैं और कुछ नहीं कर रहा, खाना खा रहा हूँ और म्यूज़िक बना रहा हूँ, प्रोग्राम प्रोग्रामिंग।
हम्म। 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 ठीक है। अच्छा, और देखो मेहनत हम करते हैं और वही बात कि हम कहते हैं फौरी तौर पे हमें सिला मिले, हमारी मेहनत कहीं ना कहीं जमा हो रही होती है और उसका हमें रिवॉर्ड ज़रूर मिलता है अगर हम मुस्तकिल मिजाज रहें, कोशिश और हिम्मत जो है वो ना छोड़ें।
डेफिनेटली डेफिनेटली। फिर जब आपका शो मुझे मिला तो मुझे अपने आप को एक्सरसाइज करने का और मौका मिला। आपने मुझे असाइनमेंट दी कि आपने शो में दो गाने बोलने हैं, तो वो जो दो गाने मैं बोलता था उन सब का म्यूज़िक बनाना, फिर उसकी मिक्सिंग करना, वो एक बड़ा चैलेंज था एक वीक में।
दो गाने। हाँ।
तो मैं जब आपने कहा ना तो मैं बाहर आके परेशान हो गया, मैंने कहा मैं दो गाने एक हफ्ते में कैसे बनाऊंगा, लेकिन मैंने कहा ओके let's do this.
हम्म हम्म।
तो मेरा वो जो पूरा वीक होता था वो आपके गाने बनाने में गुजरता था, क्योंकि एक म्यूज़िक प्रोडक्शन एक लंबा प्रोसेस है, लेकिन वो उसमें मैंने बहुत कुछ सीखा, बहुत कुछ सीखा।
हम्म। काम है। हम्म हम्म। हम्म। अच्छा, वो फीलिंग्स क्या होती थी जब कोने में बैठ के और गाना दो हमने कहे होते थे, लेकिन बाज़ औक़ात एक गाना होता था, कभी एक भी नहीं चलता था।
वो दुख होता था क्योंकि ऑब्वियसली वो मेहनत थी, तो वो कभी आपका वो प्रोग्राम का टाइम ख़त्म हो जाता था तो आधा गाना उसमें ही चला जाता था, तो डेफिनेटली बुरा लगता था, बट it's okay, एक प्लेटफॉर्म था, अच्छा प्लेटफॉर्म था, सो ये सब पार्ट ऑफ प्रोडक्शन है, ये होता रहता है ऐसे
मेहनत की होती थी। हाँ हाँ हाँ। अच्छा, ये भी एक बहुत जिसे कहना चाहिए इम्पोर्टेंट स्किल है कि आप इन चीज़ों को अंडरस्टैंड करते हैं और उसके साथ चलते हैं। मैंने बहुत सारे ऐसे बच्चे देखे हैं जो बड़े हाई हेडेड होते हैं ना, और वो कहते हैं नहीं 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 हम नहीं हम नहीं कर सकते, और थोड़े दिनों में ही उनका जो है ना वो सब्र का पैमाना लबरेज़ हो जाता है।
डेफिनेटली। हाँ जी, लबरेज हो जाता है ऐसे।
सो ये जो एक, ये भी एक स्किल है कि कि ये एक आदत, ये आदत आपके अंदर इनबिल्ट थी या बड़ी कोशिश करके आपने?
नहीं, ये मेरी आदत इनबिल्ट थी कि मैं हर हर मौके की मुनासबत से मैं हर चीज़ में ढल जाता हूँ, क्योंकि जब मेहनत करनी है, जब एक प्लेटफॉर्म है तो उसमें अप्स एंड डाउन्स और पार्ट ऑफ प्रोडक्शन होता है सब कुछ, तो इसमें वो करने की ज़रूरत ही नहीं है डेफिनेटली।
हम्म। अच्छा जुनैद, ये जो जिन बातों को आप बड़े आराम से कह रहे हो ना, ये लाइफ स्किल्स कहलाते हैं ये चीज़ें, यानी स्ट्रीट स्मार्ट जिन्हें हम कहते हैं बच्चे, कि आपको सब्र भी हो आपके अंदर, आगे बढ़ने का आपके अंदर जुस्तजू भी हो, लर्निंग की आपके अंदर वो भी हो, जहाँ से आपको मिल रहा हो आप उसे अचीव भी कर रहे हो, कम्युनिकेशन भी हो आपकी, नेटवर्किंग लोगों से आप, और आपके अंदर बहुत अच्छी थी, आपकी मेरी सारी टीम से बहुत अच्छी थी।
हाँ जी, बिल्कुल
कभी कोई एक आता था मेरे साथ, सुने वो जुनैद, मैं कहा चुप, मैं भी और काम कर रही हूँ, क्योंकि Junaid, you were always a favourite boy amongst everyone. So ये बहुत सारे स्किल्स थे आपके अंदर, ये स्किल्स खुद ही आ गए थे या कुछ आपने इनके लिए भी कोशिश की थी?
जी, हाँ जी।
ये कैसे आपके अंदर ये सारी कामयाब लोगों वाली आदतें थी?
शायद वो जो एलिमेंट आपने बताया वो मैं उस चीज़ को ऐसे कहूँगा कि शायद वो पार्ट ऑफ मेरा जो बचपन था, जो मेरी अपब्रिंगिंग थी, जो मेरे पेरेंट्स ने की थी, मैं बड़ा वो पैम्पर्ड चाइल्ड बच्चा था और मेरी परवरिश भी ऐसी थी कि लड़ना झगड़ना या किसी बात पे कॉन्फ्लिक्ट कि नहीं ऐसे नहीं ऐसे होना चाहिए, सोफ़ा ऐसे नहीं ऐसे होना चाहिए, मैंने आज तक कभी ऐसे नहीं किया।
हम्म। हम्म।
I always try to adjust कि मेरे साथ जितने लोग हैं या मेरे भाई हैं या मेरा कोई दोस्त है या मेरे कज़न्स हैं, तो मैंने कभी अपनी ना वो एक चीज़ थोपने की कोशिश नहीं की कि ऐसे करो यार ऐसे नहीं।
हम्म। हम्म।
तो वो शायद वो बचपन से ही मेरे अंदर वो आदत ही नहीं थी।
हम्म।
और जब ऑब्वियसली ये टीम थी सारी, तो उनके साथ प्यार से रहता था, गुस्से वाली तो बात ही कोई नहीं।
हम्म। हम्म। जेलन होता था। हम्म।
तो
लेकिन ये सब आपको लग रहा है कि ये ये अनइम्पॉर्टेंट, ये बहुत इम्पॉर्टेंट चीज़ें हैं ज़िंदगी के।
बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है
जिस सफ़र के बाद मैं जहाँ पे खड़ी हूँ और जितना मैंने लोगों को देखा है, तो बहुत सारे बहुत अच्छे लोगों के नाकामयाब होने की वजह में बाज़ औक़ात टेम्परामेंट जो है एक बहुत बड़ी रीज़न होती है। सो इट्स नॉट जस्ट कि you should have a good talent, you should also have a good temperament.
Good temperament होने बहुत डेफिनेटली।
कि इन दोनों का कॉम्बिनेशन जब तक नहीं होगा, आपका टैलेंट जो है वो भी आपको नहीं उस तरह से वो करेगा।
आप में सब्र नहीं है तो आप ज़िंदगी में कुछ भी हासिल नहीं कर सकते।
बिल्कुल।
और ज़रूर वही आप वाली बात के पहले साल ज़रूरी नहीं है कि आप पहला गाना कर दो तो आप हिट हो जाओगे, ये ऐसा नहीं है, सालों की मेहनत हो सकती है।
हाँ, हो सकती है। बिल्कुल सही, हम कंटिन्यू करें, लेकिन ब्रेक के बाद जब आएंगे तो आपके गाने से ही आएंगे। कौन सा गाना सुनाएंगे?
डेफिनेटली एक मेरा गाना है लमिया जुदाइयाँ, वो भी एक पंजाबी गाना है, बहुत अपबीट सॉन्ग है, बड़ा अच्छा है जी, वो भी मैंने खुद लिखा है।
लमिया जुदाइयाँ, और ख़ुद लिखा है ये भी? Very good, so let's enjoy the song, लेकिन उससे पहले एक ब्रेक।
फिर से मुस्कुराए और मिलके गुनगुनाए हैं गुमशुदा जो खुशियाँ सारी वो ढूंढ लाए। आओ फिर से मुस्कुराए। MorningWithFarah.